Hello friends, welcome to my channel in our gardening experience में। फ्रेंड्स, कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था नर्सरी ओवरव्यू का। उसमें मैंने प्लांट्स के नाम और rate भी बताए थे बहुत सारे प्लांट के। तो आज के इस वीडियो में मैंने उस नर्सरी से क्या क्या परचेस किया है वो बताऊंगी और प्लांट के नाम के साथ बताऊंगी। थोड़ी सी शॉपिंग की है मैंने, कुछ ज़्यादा प्लांट नहीं लाए। तो बस ये थोड़े बहुत प्लांट है। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। ये है सिंगोनियम प्लांट, जिसकी बहुत सारी वैरायटी होती है। छोटे बड़े पत्ते की साइज़ भी होती है और कलर्स भी अलग अलग होते हैं। तो ये मुझे मिला सिक्सटी रुपीज़ में। बहुत खूबसूरत लगता है ये। ये है ribbon grass और ये मुझे मिला ट्वेंटी फाइव रुपीज़ को। और ये है money plant की वैरायटी जो पान के पत्ते के जैसे दिखती है। तो ये मुझे पाउच में ट्वेंटी रुपीज़ का मिला है। हैंगिंग के लिए बहुत खूबसूरत है। और नेक्स्ट जो प्लांट है वो है खूबसूरत पत्ते वाला scheffleria. तो इंडोर प्लांट में बहुत ही खूबसूरत प्लांट और पत्ते के शेप और साइज़ से बहुत अट्रैक्टिव जो प्लांट है ये है scheffleria. तो हंड्रेड रुपीज़ तक मिल जाता है। तो मुझे हंड्रेड रुपीज़ में ही मिला है, वन सिक्सटी का बोल रहे थे, लेकिन थोड़ी सी बार्गेनिंग करनी पड़ती है। और इसके जो ब्रांचेस है बहुत सारे निकले हुए हैं, ताकि मैं इसके अलग अलग दो चार प्लांट तैयार कर ही सकती हूँ। नीचे आप देख रहे होंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक वैरायटी है croton plant का। तो ये भी बहुत खूबसूरत शेप है इसका। तो ये मुझे मिला सिक्सटी रुपीज़ में। और फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है छोटा भी है, इसलिए कम कीमत में मुझे मिला है। और आप अलग अलग नर्सरी में जाएंगे तो अलग अलग टाइप के आपको क्रोटॉन मिल जाएंगे और उनका rate भी अलग अलग होगा। तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं अगर आपके पास इंडोर गार्डन में क्रोटॉन ऐड हो। और ये देखो, ये pendanus है, बिल्कुल स्पाइडर प्लांट के जैसा लगता है। ये मुझे थर्टी रुपीज़ का मिला है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। और लंबे लंबे पत्ते होते हैं इसके और जल्दी से ये ग्रो कर जाता है, बहुत ज़्यादा बुशी बन जाता है। बिल्कुल ये ribbon grass जो है इसके जैसा ही होता है।
तो ये प्लांट मुझे एक ही नर्सरी से नहीं मिले फ्रेंड्स। ये जो प्लांट है, ये मैंने अलग नर्सरी से ख़रीद के लाए हैं। तो ये देखिए, ये कलर मेरे पास नहीं था और ये मैंने इसलिए लिया है क्योंकि बहुत सारे ब्रांचेस है इसके। जब इसके ख़राब लीफ मैं निकाल दूँगी इन फूलों के आने के बाद, वेस्ट हो जाने के बाद तो ब्रूनिंग करूँगी मैं इसकी और फिर से इसे फरवरी तक, मार्च तक लगभग मैं इससे फूल ले सकूँगी और नए नए प्लांट भी तैयार कर सकूँगी। तो आपको भी, भी यही करना चाहिए फ्रेंड्स कि जब हम नर्सरी में जाते हैं तो प्लांट्स ऐसा प्लांट्स जो भी है तो ऐसे देख के लेनी चाहिए कि आप इसे डिवाइड कर सके, कटिंग करके अलग अलग प्लांट तैयार कर सके, नहीं तो एक ही प्लांट लाए और वो ख़राब हो गया, वैसा भी नहीं होना चाहिए। kalanchoe की एक प्रॉब्लम है कि समर में ये जल जा सकते हैं, तो हम अगर अभी से नई नई कटिंग तैयार करके रख दे तो एक आध कटिंग हमारी जल भी गई तो उसी कलर की सेम कटिंग जो है बच सकती है। तो schefleria का भी ऐसा ही है, ये आ, मार्च अप्रैल तक अच्छा चलता है, लेकिन मई की जो गर्मी होती है उसमें बहुत ही ये ख़राब हो जाता है और इसे शेड चाहिए और ह्यूमिडिटी भी चाहिए। और सेम इस प्लांट का भी है, ये money plant का वैरायटी, जो भी प्लांट यहाँ पे मैंने परचेस किए हैं सभी का वैसा ही है कि शेड हमें प्रोवाइड करना ही है, उसके साथ साथ ह्यूमिडिटी भी बननी चाहिए समर में। अभी जो है विंटर लगा ही है, लेकिन विंटर में भी ऐसा है इन प्लांट को दो घंटे की तो धूप चाहिए ही चाहिए, तो तभी ये अच्छा ग्रोथ कर पाएँगे और खुश रहेंगे और चमकदार पत्ते बने रहेंगे इन पे। देखिए अभी तो ये बहुत हैप्पी हैं, लेकिन इनका ख्याल भी हमें रखना ही पड़ता है। और फ्रेंड्स ये है लास्ट वाला प्लांट जो कि मुझे नर्सरी वालों ने उनके पॉट में ऐसे ही उगा हुआ था तो निकाल के दिया है टेन रुपीज़ का। वो हैंगिंग में बहुत ही खूबसूरत लगता है ये plant, basket plant. वो बहुत जल्दी ही ग्रोथ करता है और उसके ब्रांचेस भी बहुत जल्दी डेवलप हो जाते हैं, खूबसूरत भी बहुत लगता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी plant shopping. आज का जो वीडियो है plant shopping का विथ rate और विथ प्लांट के नाम, तो आपको कैसे लगा? अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट भी कीजिए फ्रेंड्स। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए प्लांट के साथ या किसी नई जानकारी के साथ। Thank you for watching friends, bye bye and happy gardening.